जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं भारत के सभी राष्ट्रपतियों के बारे में। तो उन्नीस सौ पचास से आज तक भारत के राष्ट्रपति कौन कौन रहे हैं, उनका टेन्योर क्या क्या रहा है, इस तरह से हम पूरी की पूरी डिटेल डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय ना लेते हुए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया थे दोस्तों डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के पहले राष्ट्रपति थे। इनका कार्यकाल छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से तेरह मई उन्नीस सौ बासठ तक रहा। ठीक है, ये भारत के एकमात्र राष्ट्रपति थे जिन्होंने दो कार्यकालों तक राष्ट्रपति पद पर कार्य किया। उनको उन्नीस सौ बासठ में भारत रत्न दिया गया था। ठीक है, तो ये भारत के इकलौते ऐसे राष्ट्रपति हैं अभी तक जिन्होंने राष्ट्रपति पद पर लगातार दो बार काम किया। ठीक है, और इनको उन्नीस सौ बासठ में भारत रत्न से भी जो है वो सम्मान सम्मानित किया गया था। इनका कार्यकाल दोस्तों बारह साल एक सौ सात दिन का रहा। Second prime minister of sorry second president of India, तो भारत के दूसरे राष्ट्रपति थे दोस्तों डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। ठीक है, इनका कार्यकाल तेरह मई उन्नीस सौ बासठ से तेरह मई उन्नीस सौ सड़सठ तक रहा। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का जन्म पाँच सितंबर अठारह सौ अट्ठासी को हुआ था और इसी दिन को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। उनको उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न दिया गया था। तो दोस्तों डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन भारत के दूसरे राष्ट्रपति थे। इनका जन्म हुआ था पाँच सितंबर अठारह सौ अट्ठासी को और इसी दिन को दोस्तों जो है वो शिक्षक दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। उनको उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न दिया गया था। स्वतंत्र भारत के ये प्रथम उपराष्ट्रपति भी थे और भारत के दूसरे राष्ट्रपति। इनका कार्यकाल पाँच साल तक रहा। ठीक है, थर्ड प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया तो डॉक्टर जाकिर हुसैन। डॉक्टर जाकिर हुसैन दोस्तों भारत के तीसरे राष्ट्रपति थे। तेरह मई उन्नीस सौ सड़सठ से तेरह मई उन्नीस सौ उनहत्तर तक इनका जो है वो कार्यकाल रहा और डॉक्टर जाकिर हुसैन भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति थे। ठीक है, भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति, अगर आपसे कोई पूछता है किसी भी एग्जाम में कि भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे, तो वो थे डॉक्टर जाकिर हुसैन। इनकी मृत्यु पद पर रहते हुए ही हुई थी और ये भारत के पहले ऐसे राष्ट्रपति थे जिनकी इनके कार्यकाल के दौरान यानी कि पद पर रहते हुए ही इनकी जो है वो मृत्यु हो गई थी। यह भारत के सबसे प्रसिद्ध तबला वादक भी थे। इनका कार्यकाल एक साल तीन सौ पचपन दिन का रहा। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों वीवी गिरी। ये भारत के एक्टिंग प्रेसिडेंट थे। इनके लिए कुछ दिनों के लिए जो है वो डॉक्टर जाकिर हुसैन की मृत्यु के बाद में इनको भारत के राष्ट्रपति का पद दिया गया था। तो इनका ये कार्यकाल जो रहा दोस्तों वो तीन मई उन्नीस सौ उनहत्तर से बीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर तक केवल अठहत्तर दिन का रहा। ये भारत के पहले कार्यवाहक राष्ट्रपति रहे।
उसके बाद में दोस्तों मोहम्मद हिदायतुल्लाह, ये भारत के चीफ जस्टिस थे, यानी कि सुप्रीम कोर्ट के जज थे। इनके लिए भी दोस्तों भारत बीबी गिरी के बाद में भारत का दूसरा कार्यवाहक प्रधान सॉरी जो एक्टिंग प्रेसिडेंट जो है वो बनाया गया, ठीक है, यानी कि कार्यवाहक राष्ट्रपति। इस बार इनका कार्यकाल बीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर से चौबीस अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर तक रहा, केवल पैंतीस दिन का। मोहम्मद हिदायतुल्लाह सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश थे और भारत के दूसरे कार्यवाहक राष्ट्रपति बने। अब आते हैं दोस्तों भारत के चौथे राष्ट्रपति कौन थे। तो भारत के चौथे राष्ट्रपति बने दोस्तों वीवी गिरी। इनका कार्यकाल चौबीस अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर से चौबीस अगस्त उन्नीस सौ चौहत्तर तक रहा। वीवी गिरी भारत के चौथे राष्ट्रपति थे। इनका पूरा नाम वराहगिरी वेंकटगिरी है। उन्नीस सौ पचहत्तर में उनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया था और इनका कार्यकाल पाँच साल का रहा। तो दोस्तों अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को बिल्कुल फ्री में डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे Telegram Channel से डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों फिफ्थ प्रेसिडेंट फखरुद्दीन अली अहमद भारत के पांचवें राष्ट्रपति थे। इनका कार्यकाल चौबीस अगस्त उन्नीस सौ चौहत्तर से ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ सतहत्तर तक रहा। फखरुद्दीन अली अहमद भारत के पांचवें राष्ट्रपति थे। इसके साथ ही यह दूसरे ऐसे राष्ट्रपति भी थे जिनकी मृत्यु राष्ट्रपति के पद पर ही हो गई थी। इनकी मृत्यु के बाद बी डी जत्ती को कार्यवाहक राष्ट्रपति बनाया गया था। तो पहले भारत के राष्ट्रपति ऐसे कौन थे जिनकी मृत्यु उनके पद पर रहते हुए ही हो गई थी? डॉक्टर जाकिर हुसैन। और दूसरे थे दोस्तों फखरुद्दीन अली अहमद, ठीक है। इनका कार्यकाल दो साल एक सौ इकहत्तर दिन का रहा। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों एक्टिंग प्रेसिडेंट बी डी जट्टी, ठीक है। तो फखरुद्दीन अली अहमद की मृत्यु के बाद में बी डी जट्टी के लिए दोस्तों भारत का राष्ट्रपति बनाया गया, कार्यवाहक राष्ट्रपति। इनका कार्यकाल ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ सतहत्तर से पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ सतहत्तर तक केवल एक सौ चौंसठ दिन का रहा और ये भारत के तीसरे कार्यवाहक राष्ट्रपति रहे। सिक्स्थ president of India, तो भारत के छठे राष्ट्रपति थे दोस्तों नीलम संजीव रेड्डी। इनका कार्यकाल पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ सतहत्तर से पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ बयासी तक रहा। भारत के एकमात्र राष्ट्रपति जो निर्विरोध चुने गए थे, ये भारत के पहले और एकमात्र ऐसे राष्ट्रपति थे जो कि निर्विरोध चुने गए थे, ठीक है। सातवें राष्ट्रपति, ठीक है, तो ज्ञानी जैल सिंह जो थे दोस्तों वो भारत के सातवें नंबर के राष्ट्रपति थे। इनका कार्यकाल पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ बयासी से पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ सतासी तक रहा और ये भारत के पहले सिख राष्ट्रपति भी थे। आठवें आठवां राष्ट्रपति भारत का कौन थे? ठीक है, तो आर के वेंकट रमन भारत के आठवें राष्ट्रपति थे। इनका दोस्तों जो कार्यकाल था वो पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ सतासी से पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ बानवे तक रहा। आर वेंकट रमन उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ सतासी तक भारत के उपराष्ट्रपति भी रहे थे, ठीक है।
नेक्स्ट है दोस्तों नाइन्थ प्रेसिडेंट, तो डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा भारत के नौवें नंबर के राष्ट्रपति थे। पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ बानवे से पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे तक दो है दोस्तों इनका कार्यकाल रहा था। अब आते हैं टेंथ प्रेसिडेंट, तो के आर नारायण. के आर नारायण दोस्तों भारत के दसवें नंबर के प्रधान सॉरी राष्ट्रपति थे। इनका कार्यकाल पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे से पच्चीस जुलाई दो हज़ार दो तक रहा। के आर नारायण भारत के प्रथम दलित राष्ट्रपति तथा प्रथम मलयाली व्यक्ति थे। Eleventh president doctor A P J Abdul Kalam, इनके बारे में तो दोस्तों आप सभी जानते ही होंगे, डबल स्टार मार्क कर लीजिए इस क्वेश्चन पे, ठीक है, बहुत ज़्यादा ये क्वेश्चन जो है वो पूछा जाता है। Doctor A P J Abdul Kalam Bharat के ग्यारहवें नंबर के राष्ट्रपति थे। पच्चीस जुलाई दो हज़ार दो से पच्चीस जुलाई दो हज़ार सात तक ये भारत के राष्ट्रपति पद पर रहे। डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम को भारत के मिसाइल मैन के नाम से भी जाना जाता है। वह पहले वैज्ञानिक थे जिन्होंने राष्ट्रपति पद को संभाला और भारत के पहले राष्ट्रपति जो सर्वाधिक मतों से जीते थे। उन्नीस सौ सत्तानवे में उन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। कार्यकाल इनका दोस्तों कितना रहा? पाँच साल का। ट्वेल्थ president of India, तो दोस्तों प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, यानी कि प्रतिभा सिंह पाटिल जो हैं वो भारत की पहली महिला राष्ट्रपति और ट्वेल्थ प्रेसिडेंट मतलब बारहवें नंबर की जो है वो राष्ट्रपति रहीं। इनका कार्यकाल पच्चीस जुलाई दो हज़ार सात से पच्चीस जुलाई दो हज़ार बारह तक रहा। यह भारत की पहली महिला राष्ट्रपति थी। इनका कार्यकाल पाँच साल तक रहा। थर्टीन्थ प्रेसिडेंट, ठीक है, प्रणब मुखर्जी। प्रणब मुखर्जी का कार्यकाल दोस्तों पच्चीस जुलाई दो हज़ार बारह से पच्चीस जुलाई दो हज़ार सत्रह तक रहा। दो हज़ार आठ में भारत का दूसरा सबसे बड़ा असैनिक सम्मान पद्म विभूषण प्रदान किया गया था इनके लिए। नेक्स्ट है फोर्टीन्थ प्रेसिडेंट, तो रामनाथ कोविंद। अभी रिसेंटली दोस्तों जो है वो द्रौपदी मुर्मू द्वारा इनके लिए सक्सीडेड किया गया है। तो रामनाथ कोविंद भारत के चौदहवें नंबर के राष्ट्रपति थे। इनका कार्यकाल पच्चीस जुलाई दो हज़ार सत्रह से पच्चीस जुलाई दो हज़ार बाईस तक रहा, पूरे पाँच साल का। और फिफ्टींथ president of India हैं दोस्तों द्रौपदी मुर्मू, जो कि वर्तमान में राष्ट्रपति के पद पर कार्यरत हैं। इन्होंने अपना राष्ट्रपति का पद पच्चीस जुलाई दो हज़ार बाईस को संभाला है और अभी तक ये इस पद पर आसीन हैं। ठीक है, तो आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना ना भूलें और इसी तरह की वीडियोस को पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए दोस्तों, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।